Hello everyone, welcome back to our channel. और जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब चलिए आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन हम शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जान यीबो से दूरी बनाने का फैसला करता है, जो बात फील करके यीबो को बुरा लगता है और वो बॉडीगार्ड से कंफर्म करता है कि क्या उसने मिसेस वोंग में कोई चेंज पाया है। तो बॉडीगार्ड बताता है कि मिसेस वोंग रोज़ घर आने पर मिस्टर वोंग के लिए पूछा करते थे, पर आज नहीं पूछा, जो सुनकर यीबो बॉडीगार्ड को वहां से जाने के लिए कहता है। वहीं नेक्स्ट डे जब जान ब्यूटीफुली रेडी होकर नीचे लिविंग रूम में आता है तो बोविन को अपना इंतजार करता हुआ देखकर पहले आसपास नज़र घुमाकर यीजुन को ढूंढता है और जब यीजुन नहीं दिखता तब बोविन के पास आकर पोलाइटली कहता है कि उसे रोज़ पिक एंड ड्रॉप करना बोविन के लिए कितना परेशानी वाला काम होगा ना, तो आज से जान खुद ही ऑफिस चला जाया करेगा। और अपनी बात पूरी करते ही जान पलटकर वहां से चला जाता है। और जान के जाते ही यीबो जो सेकंड फ्लोर पर खड़ा सब देख और सुन चुका था, बोविन के पास आकर जान के डायरेक्शन में देखकर कहता है कि जान की अपनी मर्जी। और ये कहकर यीबो मन में सोचता है कि उसे लगा था कि जान उसकी असली पहचान का पता बस लगाने ही वाला है, लेकिन यीबो तो सरप्राइज रह जाता है जब जान को जानबूझकर यीबो से दूरी बनाता हुआ पाता है। वहीं दूसरी तरफ शियाओ ग्रुप के एंट्रेंस पर खड़ा होकर जान कोल्ड आईज से बिल्डिंग को देखकर कॉन्फिडेंट टोन में खुद से कहता है कि वो लकी था और अब वो वापस आ गया है। तभी अपने बाकी कोलीग्स के साथ जान जब जैसे ही एलिवेटर में एंटर करके डोर क्लोज का बटन प्रेस करता है, कोई एलिवेटर के बाहर से बटन प्रेस करके दरवाज़ा ओपन कर देता है और दरवाज़ा ओपन होते ही जनीलिया एलिवेटर में एंटर करती है, जिसे देखकर जान सॉफ्टली जनीलिया को गुड मॉर्निंग कहता है। वहीं जान की आवाज़ सुनकर जनीलिया पलटकर जान को ध्यान से देखती है तो उसके फेस एक्सप्रेशंस फौरन चेंज हो जाते हैं, मानो जनीलिया ने कोई भूत देख लिया हो। और जान को देखते ही उसके पैर कांप जाते हैं। फिर खुद को गिरने से बचाते हुए जनीलिया अपनी बड़ी बड़ी आंखों से जान को घूरते हुए देखकर पूछती है कि जान यहाँ क्यों है, वो तो। तभी अचानक जनीलिया को रियलाइज्ड होता है कि वो एलिवेटर में है, तो वो फौरन खुद को शांत करते हुए जान से पूछती है कि जान आज बहुत जल्दी ऑफिस आ गया, जिस पर जनीलिया को अपनी कोल्ड आईज से घूरते हुए जान कहता है कि वो जनीलिया से बस थोड़ा ही तो जल्दी आया है। जहां जान की नजरों को खुद पर पाकर जनीलिया डर से कांप रही थी, जिसे वहां सब नोटिस कर पा रहे थे, पर कोई कुछ भी किसी से नहीं कह रहा था। वहीं जान जनीलिया के रिएक्शन से बहुत सेटिस्फाइड था, क्योंकि जनीलिया तभी ऐसा रिएक्ट करती थी जब उसने कुछ गलत किया हो। तभी सबकी नजरों से बचकर जान जनीलिया का हाथ प्यार से पकड़कर उसे एलिवेटर से बाहर निकालकर उसी के केबिन में लाकर डोर क्लोज कर देता है और पलटकर जनीलिया को देखकर उसका हाथ छोड़ते हुए पूछता है कि जनीलिया जान से डर क्यों रही है। लोग देखेंगे तो समझेंगे कि जान जनीलिया को बुली कर रहा है।
जो सुनकर जनीलिया फ़ौरन जान से दो कदम पीछे हट जाती है। तभी एक तिरछी स्माइल के साथ जान जनीलिया से आगे कहता है कि वो जान से ना डरे, क्योंकि वो तो हमेशा ही अपनी बहन की बात सुनता आया है, तो वो जनीलिया को बुली कैसे कर सकता है। जहां जान की बातों को सुनकर जनीलिया को लगता है कि जान ने किडनैपिंग वाले इंसिडेंट को लेकर कोई बात नहीं की है, तो शायद वो नहीं जानता कि किडनैपिंग के पीछे वही थे। जो बात रियलाइज होते ही जनीलिया का डर गायब हो जाता है और वो अपनी सीट पर बैठते हुए जान को जाकर अपना काम करने को कहती है, और ये भी कि जान को गलत फहमी है कि जनीलिया उससे डर रही है। जहां जनीलिया का ऐसा रिएक्शन जान के लिए बिल्कुल भी सरप्राइजिंग नहीं था, इसलिए जान स्माइल के साथ जनीलिया से कहता है कि वो काम कंप्लीट करके जनीलिया के पास आएगा, और ये कहकर जान वहां से चला जाता है। वहीं जान के वहां से जाते ही जनीलिया गुस्से में अपने टेबल पर रखी सारी फाइल्स नीचे गिरा देती है और सोचती है कि इस बार भी जान सही सलामत वापस आ गया, क्योंकि जान से नफरत करने की वजह से जियानमिन से छुपकर जनीलिया ने किडनैपर्स को एक्स्ट्रा पैसे दिए थे जान की लाइफ खराब करने के लिए, ताकि जान खुद ही अपने आप को खत्म कर ले। जहां जियानमिन ने सिर्फ किडनैपर्स को ब्लैक कार्ड लेकर जान को छोड़ देने के लिए कहा था और अपना प्लान फिर से फेल हो चुका देखकर जनीलिया अपने गुस्से पर काबू रख ही नहीं पा रही थी। वहीं दूसरी तरफ जान जियानमिन के केबिन में जैसे ही नॉक करके एंटर करता है, जियानमिन जान को देखकर हैरान रह जाता है, पर वो किसी बात से डरता नहीं है। जो देखकर जान समझ जाता है कि उसके डैड को नहीं पता कि वो किडनैपर्स जान के साथ क्या करने वाले थे। तभी जियानमिन अपनी सीट से उठकर जान की तरफ आते हुए पूछता है कि क्या वो ठीक है, जिस पर जान कहता है कि वो ठीक है, पर मॉम कैसी है। जहां जान का काम रिएक्शन देखकर जियानमिन को एहसास हो जाता है कि जान किडनैपिंग का सच नहीं जानता, इसलिए एक स्माइल के साथ जान से कहता है कि जिंगटोंग ठीक है और आफ्टरनून में लंच लेकर आएगी, तो क्या जान उन सब के साथ लंच करना चाहेगा, जिस पर जान हाँ कहता है। वहीं आफ्टरनून में जब जिंगटोंग लंच लेकर आती है तो जान को देखकर सरप्राइज रह जाती है। तो जान कहता है कि वो मॉम के हाथों का खाना खाना मिस कर रहा था, तो खुद को ही इनवाइट कर लिया, जिस पर जिंगटोंग स्माइल करती है और लंच सर्व करते हुए जान से नजरें मिलाना अवॉइड करती है, जो देखकर जान समझ जाता है कि जिंगटोंग को भी पहले से ही किडनैपिंग के बारे में पता था, वरना वो इस तरह गिल्टी फील नहीं कर रही होती। जो फील करके जान उदास नहीं होता, बस थोड़ा सा डिसहार्टेंड फील करता है कि उसकी अपनी ही मॉम सच में उसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करती। तभी जियानमिन जिंगटोंग को एक सॉफ्ट लुक देकर समझाने की कोशिश करता है कि वो जान को अच्छा फील करवाए, जो देखकर जिंगटोंग स्माइल के साथ जान से कहती है कि जान को तो फिर आज बहुत अच्छे से खाना खाना चाहिए, जिस पर जान स्माइल के साथ थैंक यू कहता है। वहीं जान की मॉम होने की वजह से जिंगटोंग हमेशा ही जान की बातों के पीछे की छुपी सच्चाई को जान जाया करती थी, इसलिए इस बार भी जान के काम बिहेव और स्माइल को देखकर जिंगटोंग को फील होने लगा था कि शायद जान सारा सच जानता है, जो सोचकर जिंगटोंग अंदर ही अंदर कांप जाती है पर बाहर शो नहीं करती। वहीं जान के लंच करके जाने के बाद जियानमिन भी फील करता है कि जान आज बहुत स्ट्रेंज एक्ट कर रहा था। दूसरी तरफ जियानमिन के ऑफिस से बाहर आते ही जान के एक्सप्रेशंस कोल्ड हो जाते हैं और वो सोचता है कि सब ऐसे प्रिटेंड कर रहे थे मानो कुछ हुआ ही ना हो, जो बात जान को हर्ट कर रही थी, इसलिए वो खुद से वादा करता है कि वो इस बार किसी को भी माफ नहीं करेगा। जिसके बाद जान एक खाली एरिया में जाकर जी के इंट्रोड्यूस करवाए रिपोर्टर को मैसेज करता है कि शियाओ ग्रुप के नए प्रोडक्ट में फेक मटेरियल और जो टॉक्सिन्स मिले हुए हैं वो ह्यूमन हेल्थ के लिए हार्मफुल है। जिसके बाद जान फैक्ट्री का एड्रेस भी रिपोर्टर को भेजकर वहां की pics लेने के लिए कहता है, जिस पर वो रिपोर्टर ओके कहता है। फिर शाम को जान जैसे ही घर जाने वाला था उसे पता चलता है कि कंपनी में इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई है और चारों ओर शोर मचा हुआ था। तभी जान अपना फोन निकालकर सोशल मीडिया अकाउंट चेक करता है, जहां रिपोर्टर ने पिक के साथ शियाओ ग्रुप के फेक प्रोडक्ट्स और उससे होने वाले हेल्थ इशू के बारे में न्यूज़ अपलोड की हुई थी, जिस पर पूरा बीजिंग शियाओ ग्रुप के प्रोडक्ट्स को रिटर्न करने की बात कर रहे थे और कुछ जनीलिया के सेक्सी pics वाले स्कैंडल को दोबारा उछाल रहे थे और comment कर रहे थे कि जो पिता अपनी बेटी को मैनर्स नहीं सिखा सकता वो पब्लिक के साथ अच्छा कैसे कर सकता है। जो सब पढ़कर जान को फील होता है कि कोई जानबूझकर जनीलिया का टॉपिक फिर से उछालकर शियाओ ग्रुप को बड़ा नुकसान पहुंचाने की जान की हेल्प कर रहा है, जो सोचकर जान न्यूज़ का स्क्रीनशॉट लेकर जी को भेजता है और पूछता है कि क्या ये सब उसने करवाया है। जो मैसेज पढ़कर जी हंसते हुए इमोजीज के साथ रिप्लाई करती है कि जान तो जीनियस है और अगर वो ऐसा कुछ करने का सोच रहा था तो जी को पहले क्यों नहीं बताया, वो जान की और ज़्यादा हेल्प करती। जो सब पढ़कर जान हंसने लगता है और जी से इन्वॉल्व होने को मना करता है क्योंकि वो एक पब्लिक फिगर थी। तभी जी का कॉल कट होते ही जान को मीटिंग के लिए बुलाया जाता है, जिस पर ज़्यादा ध्यान ना देकर जान मीटिंग खत्म होते ही अपना बैग उठाकर एग्जिट की तरफ जाने लगता है। पर गेट पर रिपोर्टर्स की भीड़ देखकर फौरन मास्क से अपना फेस कवर कर लेता है। फिर जान जैसे ही बाहर निकलता है, रिपोर्टर्स जान को घेर कर पूछने लगते हैं कि जान कंपनी का एम्प्लॉय है तो कंपनी के फ्रॉड के बारे में वो क्या कहना चाहता है, जिस पर जान पोलाइटली कहता है कि वो कुछ नहीं जानता, बल्कि इसका सही जवाब कंपनी के ओनर्स या सीनियर मैनेजर दे सकते हैं। कि तभी रिपोर्टर्स को जनीलिया भी बाहर आती दिखाई देती है, जिसे देखते ही सारे रिपोर्टर्स जनीलिया को घेर लेते हैं और जान रिपोर्टर्स से बचकर वहीं छुपकर जनीलिया को देखने लगता है, जहां रिपोर्टर्स जनीलिया से कंपनी के गंदे मटेरियल से बने आइटम्स के बारे में सवाल पूछने लगते हैं। तभी उनमें से एक जनीलिया को पहचान कर उसके इंटरनेट पर वायरल हुई pics के बारे में भी सवाल करना शुरू कर देते हैं कि क्या वही उन pics की हीरोइन है।
कि तभी उनमें से एक रिपोर्टर लाइव ब्रॉडकास्टिंग स्टार्ट कर देता है, जो देखकर जनीलिया गुस्से में उनसे लड़ने लगती है, जिसकी pics सारे रिपोर्टर्स खींचने लगते हैं। और जनीलिया शाओ ग्रुप के ओनर की बेटी और कंपनी की सीनियर मैनेजर होने के बावजूद कितनी बदतमीजी से रिपोर्टर्स के साथ पेश आ रही थी। ये सारी हरकतें रिपोर्टर्स ब्रॉडकास्ट करने लगते हैं, जो सब देखकर जान का वहां और रुकने का मन नहीं होता और वो बस लेकर यीबो के मेंशन की तरफ चला जाता है। और मेंशन पहुंचकर जान थक कर सोफे पर बैठकर फिर से वीबो अकाउंट चेक करता है, जहां सारे शाओ ग्रुप को बुरा भला कह रहे थे और जनीलिया को बेशरम पागल बता रहे थे, जैसा उसने कंपनी के बाहर रिपोर्टर्स के साथ हरकत की थी। जो सारी न्यूज़ पढ़कर जान अपना फ़ोन साइड में रखकर नोटिस करता है कि मेंशन में कुछ ही गार्ड्स पहरे पर थे, बाकी सारे किचन में कुक कर रहे थे और पूरा मेंशन खाली लग रहा था। तभी जान यीजुन को मैसेज करता है कि क्या वो डिनर पर घर आ रहा है, क्योंकि अगर यीजुन नहीं आएगा तो वो कुक नहीं करेगा। वहीं दूसरी तरफ यीबो जब अपनी मीटिंग खत्म करके अपने केबिन में आता है तो चेंग आकर उसे शाओ ग्रुप की न्यूज़ दिखाकर पूछता है कि क्या अब शाओ ग्रुप की ये हालत देखकर यीबो को लगता है कि वो ओल्ड शाओ वापस आएगा, जिस पर यीबो कोल्डली कहता है कि शायद वो वापस आ जाए। जिस पर चेंग हैरानी से पूछता है कि कल तक तो शाओ ग्रुप बिल्कुल ठीक ठाक था, तो अचानक ऐसा हाल शाओ ग्रुप का किसने किया होगा? जिस पर यीबो कहता है कि उसी ने किया होगा जिसको शाओ फैमिली ने पिस्ड ऑफ फील कराया होगा। जो सब सुनकर चेंग को लगता है कि यीबो जानता है कि ये सब किसने किया है, लेकिन चेंग के पूछने पर भी यीबो कुछ नहीं बताता, क्योंकि वो पहले ही समझ गया था कि ये सब जान नहीं किया हो सकता है। तभी यीबो जान का मैसेज पढ़ता है और उसे हम्म में रिप्लाई करता है, जो देखकर चेंग समझ जाता है कि यीबो ने जान को ही रिप्लाई किया होगा। जो रियलाइज करके चेंग कहता है कि वो आज अपनी कार नहीं लाया तो यीबो की कार ही लेकर जाएगा, क्योंकि चेंग का इरादा यीबो को ड्रॉप करने के बहाने जान के हाथ का बना खाना खाना था। लेकिन यीबो चेंग के इरादे समझकर उसे मना करता है कि चेंग का घर ऑपोजिट डायरेक्शन में है। लेकिन एक लॉन्ग सॉफ्ट डिबेट के बाद आखिर में चेंग यीबो का पीछा करते हुए बेशरम बनकर उसकी कार में बैठ जाता है। तो गाइस, आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन मैं यहीं रोकती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। तो अगर आपको आज का ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने लाइक ज़रूर दीजिएगा। और मैं जानती हूँ कि आज की ये वीडियो थोड़ी छोटी बनी है, पर कोई बात नहीं, मैं आगे इसका कॉम्पनसेट ज़रूर कर दूंगी, लेकिन मैं इसकी वजह से वीडियो अपलोड करना स्किप नहीं करना चाहती थी। I hope आप इस वीडियो को भी उतना ही प्यार दोगे और इन्जॉय करोगे। पर हाँ, अपने comment शेयर करना मत भूलना। और जो कोई भी चैनल पर नए आ रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उन सब से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं जल्द लौटूंगी नेक्स्ट वीडियो एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए बाय।